तो चलिए question number 29 पे चलते हैं, question number 29 कहा है सूर्ज आस्त के समय, यहनि सूर्ज जब डूडते रहता है, यहनि सूर्ज आस्त जब हो रहा होता है, तो उस वक्त क्या होता है कि उसके समय, 36 के नीचे चले जाने पर भी सूर्ज को समय तक दिखाई देते रहता है, आप देखे होंग तो कि प्रकास का अपवरतन होता है यानि सूर्ज डूबने में दो मिनट का देरी करता है और सुबह में सूर्ज दो मिनट पहले ही दिखने लगता है तो ये चीजें आपको दियान रखना है इसका कारण क्या है प्रकास का अपवरतन यानि सूर्ज जो है उगने लगता है दो मिनट पहले ही और दूबता है दो मिनट देरी से तो यह याद रखना है सुर्ज के जो है ऐसा होता है प्रकास के अभवरतर के कारण चलिए क्वेशन नमर 30 पे चलते हैं यदि उत्ता लेंस के सामने वस्तू टू एफ पर रखी जाए तब उसका परतिविम कहां पर बनेगा त दियान रखना है कि उत्ता लेंस में कोई भी बस्तू जो है अगर टू एफ पर रखी हुई है तो परतिविम भी टू एफ पर ही नीचे बनता है और वास्तविक बनता है तो यह बस्तू के बराबर भी बनता है इस तरीके से याद रख सकते हैं 31 सरल शुक्षम दरसी किसका अप्योग होता है तो उत्ता लेंस का अपयोग होता है यह भी आपको धीयान रखना है 32 किसे लेंस दौरा केवाल काल्पनिक परतिविम बनता है soften sasqué तो हमने सायद रखकिए अब इस वरी बस्तू कहां रखने बोला है तो फोकस और 2F के बीच में रखने बोला है अगर यह ऐसा होता है तब आपका जो बस्तू का परतिविम जो है कैसा बनता है तो यह भी आप जानते है F और 2F और इंफाइनाइट तो यह अगर वस्तू अगर 2F और F के बीच है तो परतिविम आपका 2F और इंफाइनाइट के बीच बनेगा और उल्टा बनेगा और वस्तू से बड़ा परतिविम बनता है तो यह आपको ध्यान रखना है वास्तवी एनि उल्टा और वस्तू से बड़ा परतिविम बनता है Q34 उत्ताल लेंस को KS L reference भी कहा जाता है अभी सारी लेंस कहा जाता है अब सारी लेंस किसको कहते हैं अब सारी लेंस को कहते हैं Q35 लेंस की छमता वेक्त की जाती है तो फोकस दूरी के विद करमानुपाती मतलब लेंस की छमता बरावर होता है वन वटे एफ यानि फोकस दूरी के उल्टा होता है क्वेशन नमर 36 उत्ता लेंस द्वारा आवरधित कालपनी परतिवीम तब बनता है जब अस्तू रहती है फोकस और धरूब के बीच यानि आपको क्या पता होना चाहिए फोकस और लेंस के बीच मतलब धरूब के बीच यानि उत्ता लेंस में बस्तू जो है बस्तू से बड़ा परतिवीम तभी बनता है जब फोकस के अंदर धरूब के बीच में आप यानि लेंस के बीच यानि फोकस के बीच जब बस्तू तो उस बस्तू का परतिभियो, मावर्देत, मतलब बड़ा, काल्पनिक और सीधा बनता है Q sciences 37 सघचन माध्यम से बिरल माध्यम सघेन मातल मतले मतलब गाहना, गाहना माध्यम और हलका मतलब कम भीर वाला माध्यम जैसे हवा हुआ विरल माधियम, काच हुआ सगहन माधियम तो इस तरीके से बोला है कि कोई सगहन माधियम से विरल माधियम में गमन करती है तो आपतन कोन और अफबरतन कोन में क्या संबंध होता है तो question ये है कि मान लीजे कोई सगहन माधियम है ये मान लीजे ये मान लीजे ये काच है काच से आपका परकास जो हवा में आ रही है मतलब काच से यानि सघन माध्यम से बिरल माध्यम में आ रही है तो परकास की किरने जो है नॉर्मल से दूर चली जाती है आप देख सकते हैं ये अपवरतित किरन और अभीलम के बीच बने क कौन से जादा बढ़ा हो गया है अप बदन कौन तो यहां पे अंगल में गहां सरा व्यां नहीं है जोड़ी नहीं है और केवल और केवल यहां पे निर्वात, यानि सुनों होगा, यहां वायू भी होना चाहिए, अंसर वायू निर्वात में अधिक्तम होता है, तो मेरे लिठी इसर दो ऑर सी खी इसर होगा, चलिए question number 49 लाल और नीले वर्ण की किरने काच की सतह परवाई में आपतन कौन समान है काच में अपवर्ण कौन करमसा R1 और R2 है बतलब यह हुआ कि लाल रंग के लिए जो अपवर्ण कौन है वो R1 है और नीले नी ब्लू करल का जो रंग है वर्ण है उसका अपवर्ण 2 है तो अपवर्ण जो है कौन 2 है तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा बिचलन जो होता है वो नीले रंग में होता है ब्लू कलर का बिचलन अधिक होता है मतलब अपवर्ण कौन उसमें अधिक होगा R1 से यहन्याँ अंसर इसका हो जाएगा कुण होगा तो आर्टू जादा होता है सी नमबर अंसर होगा आर्टू मतलब नीले रंग में बिचलन कमान अधीक होता है प्रकास अधीक बिचलित होती है मतलब अधीक अफवरतित होगी चलिए क्वेश्चन नम यहां पर हो जाएगा चालिस आपको याद है उत्तल दर्वन का भी फोकस जो है दाएं साइड होता है और आप देख सकते हैं कि उत्तल लेंस का भी आपका जो फोकस होता है दाएं साइड होता है और जो दाएं साइड दूरी होता हो धनात्मक होती है तो यहां पे दोनों का दोनों ही उत्तल होगा जबकि और अभासी प्रतीमकी का निर्मान जो हुता है उत्ता लेस्ट में भी होसकता है अभ्द each-aptal लेस्ट वह जोगा इसलिए सी नंबर क्लेंच की चंमता फिर भेजा होता है वन वटेध लेकिनSON ये फ्रमला जोता है जब में सबता है संटीमीटर में फोकस दूरी रहता है तब उस वक्त जो होता है एंग्षांट की चंता का इसा मातरग डाय़प्टर होता है या मीटर होता है अब दोनों याद रख सकते हैं पानी के भीतर तेरते मनुस को किनारे पर इस्तित मिनार की उचाई कैसी लगेगी तो ज्यादा बड़ा लगेगी यह आपको परकास का फवरतन का उधारन है तो याद रखना है 45 सीसे के सलैब से जब परकास का फवरतन होता है तो उसमें बिचलन पैदा होती है कि बिचलन पैदा नहीं होती है कि पार्स बिस्थापन होता है और डी नमर में बोला है बिचलन तो नहीं होता पर पार्स बिस्थापन होता है तो अंसर इसका डी अंसर होगा अब देखे लेकिन अपने कुछ रास्तों से बिचलित होकर के सरी पार्स विस्थापन होकर विस्थापी पतला खिसक करके निकलती है ये आपको धियान रखना है डी नमर अंसर होगा चालिस नमर निमली खीत में कौन सी वस्तु वास्तविक प्रत्वी बना सकता है तो यहां पे सिर्फ औ अब तल लिन्स होगा अब तल तो हमेशा अवासी बनाती है प्रकास की एक किरन जब बीरन माधियम से सघन माधियम में जाती है तो वहां होती है अभिलम से दूर हो जाती है या अभिलम की और मुर जाती है अब को याद रखना है जब बीरन माधियम से प्रकास की किरने सघ दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पुर्वपत से बिचलित हो जाती है इसे कहते हैं परकास का अपवरतन तो यह आपको बेहतर तरीके से याद रखना है परकास अपने एक माध्यम से जब दूसरे माध्यम में जाती है देखते होंगे जब परकास की करन एक माध्यम से उसने मादम जाती है तो अपने रियल पात से मूर जाती है चाहे वो अभी लंब से दूर हो जाए चाहे अभी लंब की तरफ मूर जाए और यही घटना परकास का अपवरतन कहलाता है वेश्चन नमर उन्चास उत्ता लेंस में जब बस्तू फोकस और लेंस के बीच रखी जा से बड़ा बनता है और सीधा बनता है और आवरधित बनता है चले क्वेश्चन नमर पचास लेंस का प्रति एक छोटा भाग प्रिज्म के तरह काम करता है कैसे तो कोई भी लेंस है अब उसको टुकरा टुकरा कार तीजिए तो सभी लेंस आपस में प्रिम जैसा काम करता है जो टुकरा किया हुआ लैंस बचता है चले question No.1 या sounds उत्तर लैंस के सामने एक बीम नहीं परतिवीम मतलब होता है बस्तू यह उत्तर लैंस के सामने लैंस के ऐस्तर बचे के आदर मतलब धरूब के बीच रखा जाता है तो परतिवीम बनता है यहाँ पर धरूब पर कास्य केंद्र उन्स के जा‐ फोकस के बीच में यहां पर पर अप्टिकल सेंटर हुआ यहां पर परकास्य केंद्र रहते है तो आपका जो इमेज बनता है परतिवीं बनता है और सीधा बनता है और बहुत बड़ा बनता है वस्तु से तो यह आपको देखना है और काल्पनिक बनता है तो अंसर इसका हो जाएगा यह नमर काल्पनिक और आवर्धित परतिवीं बनता है बावन नमर क्वेश्च यह दिए वायू के सापेख्ज कांच का अपवरतनांग यह दिए वायू के सापेख्ज कांच का मतले गलास का अपवरतनांग जो है एर के हवा के अपवरतनांग के कमपेरिजन में मतलब एर के अपवरतनांग के सापेख्ज गलास का अपवरतनांग क जो मान है 1.5 दिया है तो पूछा है कि काचS के साफ एक्ष यायो का पॉपरतरा कि मतलब यू का पॉपरतराN किसके साफ एक्ष तो गलास याणि काच इप तो यह ज। इसका उल्टा हो गया है आप देख सकते हैं यहाँ पे म्यू जी बटे म्यू ए का मान दिया है 1.5 और पुछ दिया है उलट करके म्यू ए बटे म्यू जी का ही हो जाएगा इसका अंसर भी उल्टा 1.5 अंसर हो जाएगा तो अंसर इसका डी होगा एक बटे 1.5 ते रेपन नमर कॉस्चन 20 संटीमीटर फोकस दूरी वाले ल तो यहाँ पे कट करेंगा तो पांच डेप्टर अंसर हो जाएगा चलिये अब यहाँ पे 5 प्लस वाला होगा कि मैनस वाला तो आपको प्याद होना चाहिए कि यहाँ पे फोकस दूरी जो है यहां पे कोई लेंस नहीं दिया अगर यहां उत्तर लेंस दिया रहेगा तो 5 ड खमता भी धानातमक होगा चाहँ नमर क्वेश्चन एक उत्ता लेंस को 30 cm की दूरी पर एक वस्तु को रखी जाती है यह उत्ता लेंस है उसके 30 cm की दूरी पर एक वस्तु को रखी जाती है ज़िए ठीक है लेंस के इस लेंस से उतने ही दूरी पर वस्तु का परतिवीम हुआ है इसका मतलब अक्ता केदर का जस्ट मीडल में यहां पर फोकस होता है तो यहां पर फोकस दूरी पूछा गया है तो टूटल दूरी यहां 2F के बीच की दूरी जब 30 दिया हुआ था निए 2F कमान 30 दिया था तो कमान कितना हो जाएगा आधा 15 संटीमीटर अंसर होगा बी नमबर अप्शन पच्पन नमबर एक उत्तल लेंस की 30 संटीमीटर दूरी पर एक बस तू यादी बीम रखी गई है लेंस से उतने ही दूरी पर बास तभी परतिवी बनता है तो लेंस की फोकस दूरी सेम कुशन है इसका भी अंसर हो जाएगा 15 संटीमीटर चले कुशन नमबर 56 एक अबतल ले करेंस है और अब टरन आटमक होता है वह अ यहां पर माइनस 20 cm दिया हुआ है अब देखिए यहां लेंस की छम्ता बराबर होगा वन वट करियेगा तो यहां पर आपका पांच डैपन तो आएगा लेकिन प्लस में तो माइनस में क्योंकि यह अफ्ता लेंस है तो मैनस मॉच डेप्टर अंसर होगा 56-57 की योड़ चलते हैं यदि वस्तू उत्ता लेंस के फोकस और फोकस दूरी की दूनी दूरी के बीच हो तो परतिविम कैसा बनेगा अब यह उत्ता लेंस है और उत्ता लेंस में वस्तू जो रखा गया है यह फोकस और फोकस दूरी के दूरी के दूरी यानि 2F के बीच में कहीं रखा गया है तो इसका जो परतिविम बनेगा वो बास्तविक बनेगा और वस्तू से आपको मालूम होना चाहिए इधर जो बनेगा आपको यह पता होना चाहिए 2F और इंफानेट के बीच बनेगा और बस्तू से काफी बड़ा बनेगा और उल्टा बनेगा और वास्तविक बनेगा तो अंसर इसका हो जाएगा डी नंबर वास्तविक उल्टा और बड़ा बनेगा बस्तू से चल एक क्वेश्चन बरंठावन जब एक उत्ता लेंस से 20 cm की दूरी पर बस्तू को रखा जात यह जो है यह गर माल दीजे कि आवासी परती में मुत्तलेंस में तभी बनेगा जब उसका फोकस के अंदर आप रखेगा वस्तू को यह जो यह फोकस दूरी होनी चाहिए वो 20 संटीमीटर से अधिक होना चाहिए कि 20 संटीमीटर से कम होना चाहिए तो बिलकुल अगर यह 20 से सब्सक्राइब करें यह फोकस दूरी होना चाहिए तभी तो फोकस के अंदर वस्तू हो गा और इस तरीके से कालपनिक पर्तिमी बन पाएगा तो 20 संटीमीटर से अधिक पर आपको फोकस दूरी रखना पड़ेगा तभी तो वह कालपनिक पर्तिमीं बन पाएगा तो इस तरिके से उन्सट नमर कुश्चन पे चलते हैं एक लेंस की छ्वमता पाँच डैंप्टर है तो यह क्या होगा यह प्लस में दिया हुआ है लेंस की छ्वमता तह से उस्विछफ होगा अब यहां पर उस्विचा लेंस में अब यह फोकस दूरी कितना होगा दूरी वाला उट्ता लेंस होगा तो इसका answer होगा 20 cm फोकस दूरी वाला उत्ता हो जाएगा questions number 60 किसी उत्ता lens की focus दूरी 25 cm है तो उसकी छमता क्या होगी अब आपको पता है कि अगर सेंटी-मीटर में focus दूरी दिया है तो focus दूरी करो सकते हैं कितना एक सोवर्टे फोकस दूरी दिया है पचीस तो कटी जाएगा तो यहां पे चार्ड डैप्टर हो जाएगा तो यह चार्ड डैप्टर अंसर होगा ऐहुप कि आपने बहतर समझा होगा थिंक्यों सोमच वीडियो देखने के लिए झाल